नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। Pilibhit के किसान को भुगतना पड़ रहा है माल्या की करतूत का खामियाजा। बैंक ने गरीब किसान को बताया माल्या का लोन guarantor, किसान के दोनों खाते सीज किए। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में दो से तीन आतंकवादियों के छुपे होने की खबर, सेना चला रही है सर्च ऑपरेशन, पूरे इलाके की घेराबंदी की। तमिलनाडु में जयललिता आज करेगी राज्यपाल से मुलाकात, राज्यों में सरकार बनाने का करेगी दावा। एआईएडीएमके की बैठक में कल उन्हें चुन लिया गया था विधायक दल का नेता। सीबीएसई ने किया बारहवीं कक्षा के रिजल्ट का ऐलान, एंड्रॉयड मोबाइल ऐप डिजिटल्स पर भी रिजल्ट उपलब्ध। इस बार डिजिटल मार्कशीट की भी की गई है व्यवस्था। और वैशाख पूर्णिमा के स्नान के साथ ही आज उज्जैन में हो जाएगा सिंहस्थ कुंभ का समापन। शिप्रा में पवित्र डुबकी लगाने के लिए उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़। बैंकों से 9000 करोड़ रुपए का कर्ज लेकर विदेश भाग चुके शराब कारोबारी विजय माल्या की वतन वापसी को लेकर एजेंसियाँ एडी चोटी का जोर लगा रही है, जबकि इस बीच माल्या के लोन guarantor के तौर पर Pilibhit से एक किसान Manmohan Singh कानूनी झमेले में फंस गए हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा ने उनके खाते को सीज कर दिया है। वही किसान का कहना है कि उन्होंने तो माल्या को सिर्फ टीवी और अखबारों में देखा है। इतना ही नहीं, उन्हें विजय माल्या की कंपनी में डायरेक्टर भी बताया गया है। देहरादून जिले के चकराता क्षेत्र के एक मंदिर में दलितों के प्रवेश कराने को लेकर नाराज भीड़ ने बीजेपी सांसद तरुण विजय की गाड़ी पर पथराव कर दिया, जिसे वे घायल हो गए। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हरीश रावत ने इस घटना की घोर निंदा करते हुए गढ़वाल के आयुक्त को इसकी जांच करने को कहा है। राज्यसभा सांसद विजय कुछ दलित नेताओं के साथ सिलगुड़ देवता मंदिर में दर्शन के लिए गए थे। वहां से दर्शन करके लौटने के बाद मंदिर के बाहर मौजूद भीड़ ने नाराजगी प्रकट करते हुए उनकी कार पर पथराव कर दिया। पुलिस ने बताया कि बीजेपी सांसद को उपचार के लिए एक अस्पताल में भर्ती कराया गया। उनकी हालत अब सामान्य है। तमिलनाडु में जयललिता आज राज्यपाल से मिलकर राज्य में सरकार बनाने का दावा पेश करेगी। कल हुई एआईएडीएम की बैठक में उन्हें विधायक दल का नेता चुन लिया गया। गुरुवार को आए चुनाव नतीजों में एआईएडीएम के राज्य की 232 सीटों में से 134 पर जीत दर्ज की है और राज्य में 27 साल बाद एक ही पार्टी की दोबारा सरकार बनने जा रही है। जयललिता ने इससे पहले उन्हें बधाई देने के लिए बीजेपी प्रमुख अमित शाह को धन्यवाद दिया और कहा कि उनके लिए उनकी शुभकामनाएं मायने रखती है।
भागलपुर केंद्रीय कारा के तृतीय खंड में रखे गए बाहुबली नेता और पूर्व आरजेडी सांसद सैयद शहाबुद्दीन अब दरबार नहीं लगा सकेंगे। सप्ताह में एक दिन सोमवार को अधिकतम चार पाँच लोग ही उनसे मुलाकात कर सकेंगे। उनसे मिलने वालों पर पुलिस की सख्त नजर रहेगी। जो लोग मिलने जाएँगे उनकी तलाशी होगी, फोटोग्राफी होगी, वो साथ में कोई सामान नहीं ले जा सकेंगे, मोबाइल भी नहीं। सिवान में जेल मैनुअल तोड़कर दरबार लगाने मामला उजागर होने के बाद भागलपुर लाए गए शहाबुद्दीन से कब कौन कौन मिल रहा है, इसका ब्यौरा पुलिस प्रशासन ने मांगा है, जिसकी रिपोर्ट पटना भेजी जाएगी। सीबीएसई की कक्षा बारहवीं का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। नतीजे एंड्रॉयड मोबाइल ऐप डिजिटल्स पर भी उपलब्ध होगा। स्टूडेंट्स अपनी मार्कशीट डिजी लॉकर पर देख सकते हैं। सीबीएसई पहली बार मोबाइल ऐप के माध्यम से भी परिणाम जारी कर रहा है। इसके अलावा बोर्ड पहली बार डिजिटल मार्कशीट भी उपलब्ध कर रहा है। सीबीएसई के किसी दफ्तर पर परिणाम उपलब्ध नहीं होगा। बोर्ड की ओर से लोगों को निर्देश दिया गया है कि सीबीएसई के दफ्तरों पर परिणाम लेने के लिए नहीं आए। वैशाख पूर्णिमा के स्नान के साथ ही आज उज्जैन में सिंहस्थ कुंभ का समापन हो जाएगा। पहली बार सुबह तीन बजे से उज्जैन में साधुओं का शाही स्नान शुरू हो गया है। शैव और वैष्णव अखाड़े के लिए अलग-अलग घाटों पर स्नान की व्यवस्था की गई है। विभिन्न अखाड़ों के नागा साधुओं ने हर हर महादेव के घोष के साथ पवित्र शिप्रा नदी में स्नान करके इसकी शुरुआत की। इस अवसर पर पवित्र स्नान करने के लिए देश के कई हिस्सों से जन सैलाब उमड़ रहा है। उज्जैन की सभी सड़कें श्रद्धालुओं से पटी पड़ी है और पवित्र स्नान के उद्देश्य से शिप्रा नदी के तट पर पहुँचने के लिए श्रद्धालुओं में होड़ मची है। अच्छे मौसम से मिली मदद के सहारे भारतीय सेना की एक टीम समेत 150 से अधिक पर्वतारोहियों ने आज माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की। इससे पहले प्राकृतिक आपदाओं के कारण उन्हें अपना अभियान दो साल के लिए स्थगित करना पड़ा था। पर्यटन मंत्रालय के एक अधिकारी के अनुसार पर्वतारोहियों में यूएई सेना और भारतीय सेना की एक टीम शामिल थी। पर्वतारोहियों को कल तेज हवाओं के कारण रोक दिया गया था, लेकिन आज मौसम साफ होने से उन्होंने अभियान पूरा किया। इस सप्ताह प्रचंड गर्मी का एहसास दिलाने के बाद अगले हफ्ते दिल्ली का मौसम कुछ राहत भरा होगा। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार सोमवार से शुरू होने वाले हफ्ते में हल्की बूंदाबांदी और धूल भरी आंधी चलने के आसार है, जिसके कारण आसमान पर बादल छाए रहेंगे, जिसकी वजह से अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की जा सकती है। न्यूनतम तापमान 31 से 29 डिग्री सेल्सियस होने की वजह से उसमें कमी होगी।
हालाँकि 31 मई तक फिलहाल गर्मी से राहत की उम्मीद नहीं है, लेकिन पश्चिमी विक्षोभ के कारण धूल भरी आंधी के साथ बूंदाबांदी होगी, जो दो से तीन दिन गर्मी से राहत देगा। नरेंद्र मोदी की सरकार अपनी दूसरी सालगिरह के मौके पर 26 मई को केंद्रीय कैबिनेट में बड़ा फेरबदल कर सकती है। कल रात पीएम आवास सात रेस कोर्स रोड में इस बाबत वरिष्ठ मंत्रियों और दिग्गजों की प्रधानमंत्री के साथ बैठक हुई है। समझा जा रहा है कि इस बैठक में केंद्रीय मंत्रिपरिषद के साथ ही बीजेपी की नीति निर्धारक इकाइयों में बदलाव को लेकर भी चर्चा हुई है। बैठक में पीएम मोदी के साथ ही बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और वित्त मंत्री अरुण जेटली मौजूद रहे। हालाँकि शीर्ष नेताओं के बीच क्या बातचीत हुई, इसको लेकर कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। बीजेपी मोदी सरकार की दूसरी वर्षगांठ जोरदार तरीके से मानने के लिए तैयारियों में जुट गई है। पार्टी 26 मई से 25 जून तक विकास पर्व मनाएगी। मोदी सरकार 26 मई को दो साल पूरे कर रही है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाँच रैलियों को भी संबोधित करेंगे। पीएम 26 मई को सहारनपुर में रैली करेंगे, जबकि दूसरी रैली 1 जून बालासोर में करेंगे। अन्य तीन रैलियों की तारीख और स्थान जल्द ही तय होंगे। बीजेपी ने 30 ग्रुप बनाए हैं, जो 200 लोकसभा सीट पर रैलियाँ, public meeting, seminar, press conference करेंगे। हर ग्रुप इस तरह के छह प्रोग्राम अलग-अलग राज्यों में करेंगे। शराब पर पूर्ण प्रतिबंध के डेढ़ महीने बाद बिहार सरकार ने गुटखा और पान मसाला के उत्पादन, बिक्री, धुलाई, प्रदर्शन और भंडारण पर भी एक साल तक पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। जनहित के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए खाद्य संरक्षा आयुक्त आर के महाजन ने ये आदेश जारी किया है। प्रतिबंध आज से प्रभावी हो गया है। आदेश को लागू करने के लिए सभी अभिहित अधिकारी और खाद्य संरक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया गया है। साथ ही जिला प्रशासन को भी इस कार्य में सहायता के लिए अनुरोध किया गया है। आतंकी संगठन आईएसआईएस ने 22 मिनट का एक वीडियो जारी करके भारत में कहर बरपाने की धमकी दी है। अरबी भाषा में जारी इस वीडियो में आईएस में भर्ती हुए एक भारतीय इंजीनियरिंग छात्र ने कहा कि आतंकी संगठन भारत से कश्मीर, बाबरी मस्जिद, गुजरात और मुजफ्फरनगर का बदला लेगा। 2014 में तीन साथियों के साथ भारत से सीरिया जाकर ये छात्र दहशतगर्दों के साथ जा मिला। वीडियो में कहा गया है कि भारत में आईएसआईएस स्थानीय जिहादियों से ही हमले करवाएगा। आईएस की ओर से भारत और दक्षिण एशिया में जारी किया गया ये पहला वीडियो है। इंडियन मुजाहिदीन के एक शीर्ष आतंकवादी अब्दुल वाहिद सिद्दी बापा को कल विमान से दिल्ली पहुँचते ही गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी को बहुत सुविचारित ऑपरेशन का अंजाम बताया गया है।
राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से अब्दुल वाहिद सिद्दीबापा को सुबह हिरासत में ले लिया। उसे आतंकी संगठन के वित्तीय मामलों का सरगना बताया जा रहा है। बाद में एक अदालत ने उसे एक हफ्ते के लिए एनआईए की हिरासत में भेज दिया। एनआईए अधिकारियों ने सिद्दीबापा को दुबई से निर्वासित किए जाने की खबरों को खारिज किया है। वह आईएम के सह संस्थापक यासीन भटकल का रिश्तेदार है। मुंबई में हुए 26/11 आतंकी हमले के मुख्य आरोपियों में से एक जकीउर रहमान लखवी के खिलाफ अब पाकिस्तान की अदालत में मुंबई हमले के लिए उकसाने का केस चलेगा। पाकिस्तान की एंटी टेरर कोर्ट ने ये फैसला दिया है। लखवी के अलावा छह और लोगों के खिलाफ भी मुकदमा चलाया जाएगा। कोर्ट ने इन सभी को 26/11 हमले में दोषी मानते हुए ये फैसला लिया है। लखवी पर हमलावर आतंकियों को उकसाने का आरोप है, जिसका सबूत भारत कई बार पाकिस्तान को सौंप चुका है। इस आतंकी हमले में एक सौ छियासठ लोगों की जानें चली गई थी, जबकि भारतीय सुरक्षा बलों ने एकमात्र जिंदा आतंकी अजमल कसाब को पकड़ा था। अमेरिकी राष्ट्रपति भवन व्हाइट हाउस के पास गोलीबारी की खबर आई है। इसके बाद व्हाइट हाउस को बंद कर दिया गया है, हालांकि बाद में उसे खोल दिया गया। व्हाइट हाउस में करीब 45 मिनट तक ताला बंद रहा। दरअसल परिसर के पास एक शख्स बंदूक लिए गुजर रहा था, जिसे सीक्रेट सर्विस एजेंट ने गोली मार दी। शख्स को हथियार फेंकने को बोला गया, लेकिन उसने नजरअंदाज कर दिया और बंदूक दिखाना शुरू कर दिया, जिसके बाद उसे गोली मार दी गई और वो घायल हो गया। घायल शख्स को स्थानीय अस्पताल ले जाया गया है। अधिकारियों का कहना है कि उसकी हालत गंभीर है। फ्रांस के आतंकवाद रोधी जज की ओर से पूछताछ किए जाने के दौरान कल पेरिस में हमलों को अंजाम देने वाले जिहादी सेल के सदस्य सालेह अब्दुल सलाम ने सवालों के जवाब देने से इनकार कर दिया। अब्दुल सलाम के वकील फ्रैंक बर्टन ने कहा कि उनके मुवक्किल ने चुप्पी के अधिकार को अपनाया है। पिछले महीने 26 वर्षीय अब्दुल सलाम ने कहा था कि वो सब कुछ बयां करना चाहता है। बर्टन ने संवाददाताओं से कहा कि अब्दुल सलाम जेल में 24 घंटे वीडियो निगरानी में रखे जाने से परेशान था और उसे गैरकानूनी करार दिया। बिहार के गया रोडरेज मामले पर सियासत थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। बीजेपी ने राज्य में कानून व्यवस्था को लेकर मुहिम शुरू की है। पार्टी ने पोस्टर जारी करते हुए राज्य की जनता से अपील की है कि सभी ये पोस्टर अपनी गाड़ी के पीछे लगाए। बिहार बीजेपी अध्यक्ष मंगल पांडे ने कल पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कार के पोस्टर जारी किए। इन पर लिखा है, जगह मिलने पर पास दिया जाएगा, कृपया गोली ना मारे। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। तब तक के लिए नमस्कार।